नमस्कार, मैं अभिषेक कुमार आप सभी का स्वागत करता हूं फोकस Study With Abhi में। तो आप सभी को मेरा जय गुरु। JSSC CGL के लिए 10 इंपॉर्टेंट बातें और वो बातें जो आपको परेशान कर रही होगी या एक से दो दिन के बाद आपको परेशान करना स्टार्ट कर देगी, तो वो परेशानी आपको ना फील हो उसके लिए क्या आपको करना चाहिए। और एक तो अब क्लियर कट रखना है कि अब आपके पास ऐसा कोई अपरिहार्य कारण नोटिस नहीं मिलेगा। 17 को आपकी admit card की लिंक जारी कर दी जाएगी। मतलब पहला तो क्लियर रखना माइंड में कि आपका एग्जामिनेशन ऑन टाइम 21 और 22 को है। दूसरी बात, यहां पर मैं जो भी चीजें बतलाऊंगा भाई, एक तो वो स्टूडेंट्स होंगे जिनका तैयारी ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट बहुत अच्छा हो गया है, लेकिन बीच में स्किप हुआ है उनका पढ़ाई, नो डाउट हर स्टूडेंट्स का हुआ है। दूसरा स्टूडेंट्स वो है कि जो बीच में बहुत ज़्यादा गैप लिए हैं, मतलब गैप लेने का मतलब ये है कि उन्होंने अच्छे से सीजीएल का एक बार पढ़ा है, मतलब अच्छे से मतलब कि इतना तो है उनको जानकारी कि क्या-क्या जीके में पढ़ना है, क्या-क्या जीके में हम लोगों ने पढ़ा है वो आपको पता है, लेकिन बीच में 2 3 4 महीने का गैप है। तो इन दोनों स्टूडेंट्स के लिए ये 15 दिन आपको कैसे चीज़ों को कंप्लीट करना है वो बातें यहाँ पर मैं आपके साथ शेयर करूंगा। क्लियर हो गया कि किन के लिए है किन के लिए नहीं है। पहला जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि आपको नई चीजें अब नहीं पढ़नी है भाई। देखिए, नई चीजें नहीं पढ़नी है मतलब अब आप में से एक वो स्टूडेंट्स अगर वीडियो देख रहा होगा जिसने कुछ पढ़ा ही नहीं है, मतलब कि 1-2 साल गैप हो गया है, तो अब उसके लिए तो हर एक चीजें नहीं है, तो भाई वो क्या करेगा बंदा। तो भाई देखिए, अब आप ये 15 दिन में तो चीजों को इतना याद रखिए कि पेपर क्लियर नहीं कर पाइएगा। देखिए, फॉल्स होप देना या झूठी आशा देना मेरा काम नहीं है, लेकिन हाँ, जिसने कई चीजें कवर कर रखी है, रिवीजन भी पहले किया था 28 जनवरी पेपर को लेकर, लेकिन बीच में स्किप किए हैं, तो अब आपको नई चीजें बिल्कुल भी नहीं पढ़नी है। पहला पॉइंट तो आप ये क्लियर कट रखिएगा, क्लियर है। नेक्स्ट, अब ऐसा है ना कि हर एक स्टूडेंट अभी परेशान है। क्यों परेशान है कि एग्जामिनेशन डेट हालांकि आयोग ने 21-22 बहुत पहले ही बता दिया था, सितंबर के एंड या अगस्त के एंड में होगा, लेकिन फिर से उसे एक महीना एक्सटेंड किया। तो ये था कि हमारे पास डेट था, लेकिन हम लोग तैयारी उस फेज में नहीं कर रहे थे, क्योंकि हमें पता है कि एग्जामिनेशन हमेशा एक्सटेंड ही होता है। लेकिन फिर भी हम लोगों ने कुछ कुछ चीज़ें पढ़ा, बहुत सारे हमारे साथ टारगेट वीडियो में जुड़ करके तो बहुत मेहनत किया उन्होंने। तो भाई देखिए, आप परेशान इसलिए हो रहे हैं कि कुछ कुछ चीज़ें आपके रिवीजन नहीं हो पा रहे हैं, कुछ कुछ चीज़ें आपका छूट रहा है, कभी-कभी आपको पढ़ते टाइम ऐसा लग रहा है कि मैं वो चीज़ तो भूल ही गया हूँ, या वो चीज़ तो मैं रिवाइज ही नहीं किया, या फिर वो चीज़ तो मेरा शायद बन भी नहीं पाएगा क्वेश्चन। तो इसलिए ये परेशानी आपके साथ नहीं, ये हर एक स्टूडेंट के साथ ये परेशानी है। तो इसके लिए एकदम परेशान मत होइएगा, क्योंकि केवल ये नोटिफिकेशन जो आया है ये आपके लिए नहीं है, जितने भी स्टूडेंट हैं सबके लिए है और इस नोटिफिकेशन से सब स्टूडेंट परेशान है। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट बात, तो इसको ये बातें ना सोचकर कि अचानक से इतने कम समय में हम कैसे सारी चीज़ों को कलेक्ट करेंगे, पढ़ेंगे नहीं कलेक्ट करेंगे, ये सोच करके परेशान नहीं होना। आराम से 15 दिन में कलेक्शन करिए और सिलेबस कंप्लीट करने के चक्कर में मत रहिए। 100% सिलेबस कभी कंप्लीट नहीं होगा और जब भी आप कंपेटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे होते हैं तो वहां 100% सिलेबस कंप्लीट नहीं होता है भाई। क्लियर है ना? 60 टू 75% सिलेबस कंप्लीट होगा और इससे ही आपकी सिलेक्शन होगी। तो ये आप एकदम पहले तो टेंशन क्लियर कट रखिएगा। अब आइए तीसरे पॉइंट पे, सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज है कि जितना ज्यादा हो सकता है रिवीजन, रिवीजन, रिवीजन। हर सब्जेक्ट की मैं बात कर रहा हूं, कोई भी सब्जेक्ट आपने जो चीजें पढ़ रखी है भाई, जो सब्जेक्ट आपका बहुत अच्छा है, ठीक है ना, तो उसको थोड़ा सा अब कम टाइम दीजिए। मैं इसलिए कम टाइम दे रहा हूं क्योंकि देखिए जो बहुत अच्छा है वहां से तो क्वेश्चन गलती नहीं होना चाहिए, लेकिन आपके पास 15 दिन का समय है तो 15 दिन में वो सब्जेक्ट पे समय दीजिए जो आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं है, जिसको हम लोग 15 दिन में कंप्लीट कर सकते हैं। तो उसके लिए क्या करना है, थोड़ा टाइम देना है। बाकी जो रेस्ट टाइम है, जो जो चीज़ें आपने पढ़ा है उसमें आपको रिवीजन मोड में रहना है। लेकिन जिनकी पूरी तैयारी है भाई, तो आप नई चीज़ों को बिल्कुल ना छुएं, केवल और केवल रिवीजन करिए हर सब्जेक्ट में। तीसरा पॉइंट आपको क्लियर हो गया होगा। चलिए चौथे पॉइंट पर आते हैं जो सबसे इंपॉर्टेंट है भाई, और इससे बच गए तो मान के चलिए आपका सिलेक्शन कंप्लीट है। अब देखिए सिलेक्शन कंप्लीट करने का मतलब उनके लिए जो वाकई शिद्दत से पढ़ाई की है। चौथा नंबर, जितना हो सकता है ये 15 दिन के लिए बुक से दूरी बनाइए। देखिए मैं क्या बोल रहा हूं समझिएगा, बुक से दूरी बनाने का क्या मतलब मैं बोल रहा हूं समझिए। यूट्यूब पे कोई वीडियो अब देखने की जरूरत नहीं है भाई, आपके पास अब समय नहीं बचा। लाइव क्लास में मैराथन देखिए बहुत बड़ा, याद रखिएगा मैं बहुत बड़ी बात आपके साथ शेयर कर रहा हूं। अभी जो मैराथन क्लास आए उससे बचने की कोशिश करिए। अभी जो लाइव क्लास में एमसीक्यू चले उससे एटलीस्ट अब बच लीजिए भाई, नहीं होगा उससे सिलेक्शन, मैं लिख करके देता हूं। लेकिन हाँ, जिनकी पूरी तैयारी हो गई है, प्रैक्टिस के लिए अगर लाइव क्लास एमसीक्यू देख रहे हैं, क्यों देख रहे हैं, आपके पास तो बुक होंगे ना मेरे भाई, तो उससे करिए। जो आप एक घंटा दीजिएगा वो 10 मिनट में आप किताब से कर लीजिएगा। तो भाई ये आप, मैंने लिखा भी है, गलती से भी आपको गलती नहीं करना। देखिए मैं एक यूट्यूबर एज ए यूट्यूब पे वीडियो डालता हूँ, इसके बाद भी मैं आपको कह रहा हूँ नहीं देखनी है ये सारी चीज़ें, क्योंकि सबसे इंपॉर्टेंट है सिलेक्शन। अब बात कर लेते हैं बुक्स क्यों मना कर रहा हूँ, क्योंकि बुक्स में अगर आप एक छोटा सा भी चैप्टर पढ़ रहे होंगे इंडियन नेशनल कांग्रेस, तो उसके लिए बहुत सारे फैक्ट दिए हैं, लेकिन JSSC CGL के लिए वो इंपॉर्टेंट नहीं है। तो उसके लिए आपने अगर नोट्स बनाया तो वो नोट्स आपको प्रीफर करना है। जो मैंने पांचवें पॉइंट में लिखे हैं कि आपने जो नोट्स बनाया उसको या कोई टीचर का नोट्स है उसको फॉलो करना है। समझ में आ गया? जैसे कि मैं आपको दिखलाता हूं, अब मैं मान के चलता हूं कि मैं इकोनॉमिक्स में बजट को पढ़ रहा हूं। अब ये बजट को पढ़ने का ये तरीका है कि आर्टिकल 112 है बजट में, बजट की बात नहीं है, वहां पे एनुअल यानी कि वार्षिक वित्तीय विवरण की बात की गई है, स्टेट के लिए आर्टिकल 202, यहां से खत्म। इसके बाद अब बजट तैयार कौन करता है, वित्त मंत्रालय करता है, और या फिर भारत सरकार जो किसके अंदर, वो वित्त मंत्रालय किसके अंदर रहेगी, तो डिपार्टमेंट ऑफ इकोनॉमिक अफेयर। ये सारी चीजें हैं। आर्थिक सर्वेक्षण कब आती है, कौन लाती है, ये टू दी पॉइंट कि बजट सबसे पहले कहाँ आया, इंग्लैंड में आया, किसने पेश किया था, मतलब कहाँ पेश किया जाता, लोकसभा राज्यसभा, पहला बजट कब आया था, किसने लाया था, ये इस प्रकार से आपका नोट्स होगा या कोई भी टीचर का नोट्स होगा, उसको फॉलो करें। अब एक और, जैसे कि आर्ट एंड कल्चर में जैसे एलिफेंटा की गुफाएं पढ़ा, तो एलिफेंटा की चार पॉइंट ही हमें पढ़ना भाई। JSSC CGL महाराष्ट्र में स्थित है, सात गुफाएं हैं, उन्नीस सौ सतासी में यूनेस्को लिस्ट में शामिल हुआ है, कौन से धर्म से संबंधित है, हिंदू धर्म में शिव भगवान, बात खत्म। फिर अजंता की गुफाएं, ये अगर आप नहीं कर पा रहे अभी तो भाई देखिए रिवीजन फिर पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो सेल्फ कंटेंट, इसलिए मैंने कहा बुक नहीं भाई, बुक में कहाँ खोजिएगा, कौन कौन से चैप्टर पढ़िएगा, वो तो पूरा बुक ही सम्मिलित है, वो आप पंद्रह दिन में नहीं कर पाइएगा। आइए सबसे नेक्स्ट इंपॉर्टेंट बात है छठा, टेस्ट सीरीज और प्रैक्टिस सेट। भाई बच करके देखिए, बच करके कहने का मतलब क्या है, अगर अभी आपकी तैयारी बहुत अच्छी है ना, तो अगर आप टेस्ट सीरीज लगा रहे होंगे तो आपके मार्क्स ठीक ठाक आ रहे होंगे, ठीक, या प्रैक्टिस सेट लगा रहे होंगे तो वहां मार्क्स आपके ठीक ठाक आ रहे होंगे। लेकिन जिनके अच्छी तैयारी है, लेकिन जिनके अच्छी तैयारी है उनका मार्क्स अच्छा आ रहा है, लेकिन कुछ क्वेश्चन टेस्ट सीरीज में और प्रैक्टिस सेट में ऐसा डाला जाता है, और हमने भी डाला है नो डाउट, कि वो आपसे नहीं बनेगा और उसमें माथा पेची करिएगा और वो चैप्टर आप निकाल के पढ़ने लगेगा, जेएसएससी में उसका कोई संबंध नहीं होगा। क्लियर है? अब जिसकी तैयारी बहुत अच्छी नहीं है वो तो भाई टेस्ट सीरीज से अभी एकदम दूर रखिए, प्रैक्टिस सेट से एकदम दूर रखिए, मार्क्स बनेगा नहीं, आप बिल्कुल डिमोरलाइज हो जाइएगा। पंद्रह दिन क्या, वो दिन आप जिस दिन आप टेस्ट लगाइएगा वो पूरा का पूरा दिन बेकार हो जाएगा। मतलब क्या, टेस्ट सीरीज अब आपके लिए नहीं है, टेस्ट सीरीज केवल उनके लिए है जिनकी तैयारी बहुत अच्छी है, या फिर भी जिनकी तैयारी बहुत अच्छी है, मार्क्स अच्छे आ रहे हैं, लेकिन वो उस क्वेश्चन के पीछे पड़े हुए हैं जिसका जेएसएससी से संबंध नहीं है, और हर टेस्ट सीरीज और हर प्रैक्टिस सेट में वो क्वेश्चन डाला जाता है ताकि वो टेस्ट सीरीज निकले, मार्केट में जाए, स्टूडेंट परचेस करे। ये भाई हमने भी किया, मैं ऐसा नहीं कि किसी को ये कर रहा हूँ, मतलब मैं अभी आपके पास क्या चीज़ें हैं, क्या करनी चाहिए वो मैं बतला रहा हूँ। अब आइए सातवें पॉइंट पे, लैंग्वेज पेपर। अब एक और चीज़ है, देखिए टेस्ट सीरीज की सबसे अच्छी खासियत बात क्या होगी, अगर आपको कहीं से भी कोई भी टेस्ट सीरीज मिला है या प्रैक्टिस सेट मिला है, अगर आप एक क्वेश्चन लगाए हैं, जैसे कि एक एग्जाम्पल ढाल विद्रोह का मैं ले रहा हूं क्योंकि ढाल विद्रोह मैंने कल पढ़ाया है, या फिर मैं बजट की बात कर लूं, बजट से एक क्वेश्चन पूछा गया है कि झारखंड का जो है राजस्व घाटा कितना है, ठीक है। अब ये आपका चार ऑप्शन कर लिए। अब इसके बाद अगर उसका एक्सप्लेनेशन दिया है पूरा बजट की झारखंड सरकार की टोटल बजट कितनी थी, रेवेन्यू इनकम कहाँ से कितनी हुई, उसके बाद कैपिटल इनकम कहाँ से हुई, रेवेन्यू एक्सपेंडिचर, कैपिटल एक्सपेंडिचर, प्राथमिक घाटा, राजस्व घाटा, राजकोषीय घाटा, शिक्षा क्षेत्र में कितना बजट एलोकेशन है, हेल्थ सेक्टर में कितना है, गरीबी के विकास के लिए और पंचायती राज में कितना एलोकेशन है। अगर ये सारा अगर एक्सप्लेनेशन उस टेस्ट सीरीज में दिया है तो भैया इससे अच्छा कुछ नहीं है और मार्केट में ये कहीं नहीं मिलेगा। ये मेरे टेस्ट में केवल और केवल झारखंड जीके में मैंने दिया है, क्योंकि झारखंड जीके में मैंने इसलिए दिया क्योंकि हमने science, GK, computer, math, reasoning सब कुछ प्रोवाइड किया था, लेकिन झारखंड जीके सीजीएल के लिए नहीं कर पाया। तो इसलिए ये जो मैंने बताया ना, ये पूरा का पूरा काम मैंने एक्सप्लेनेशन में डाला, लेकिन केवल झारखंड जीके में डाला क्योंकि उसमें मेहनत है भाई। अब दो सौ रुपये फी में कौन कितना मेहनत करेगा, ये कहीं नहीं मिलेगा, मेरे भी टेस्ट सीरीज में, में नहीं मिलेगा मैथ, रीजनिंग, साइंस, जीके में, लेकिन झारखंड जीके में मैंने पर्सनली डाला है क्योंकि अब पूरा बत्तीस का बत्तीस जनजाति का एक्सप्लेनेशन मैंने डाला, पूरा झारखंड हिस्ट्री का एक्सप्लेनेशन डाला, ताकि मेरे भाई, मेरे स्टूडेंट एटलीस्ट उनका झारखंड जीके कहीं से वो पढ़े तो उनका रिविजन यहाँ से हो जाए। तो ये भाई देखिए मैं एक तरीका बतलाया हूँ। अब आगे बढ़ते हैं सातवें पॉइंट पे। सातवां पॉइंट है लैंग्वेज पेपर, देखिए प्रायोरिटी के अकॉर्डिंग। उसके बाद झारखंड जीके इंपॉर्टेंट है आपके लिए, देन कंप्यूटर। देखिए ये कंप्यूटर, ये मैथ्स, ये रीजनिंग और ये साइंस और ये लैंग्वेज पेपर। <clears throat> ध्यान दीजिएगा फिर से एक बार, ये हो गया आपका लैंग्वेज पेपर, ये हो गया आपका कंप्यूटर, ये हो गया आपका मैथ्स, ये हो गया आपका रीजनिंग और ये हो गया आपका साइंस। ये पांच, ठीक है ना, ये पांच सब्जेक्ट भैया अगर अच्छा नहीं है तो अच्छा करिए। बहुत स्टूडेंट बोलेंगे सर मैथ्स कैसे अच्छा हो सकता है पंद्रह दिन में। भाई पंद्रह दिन बहुत होता है, एक चीज याद रखिएगा, एक दिन में आपके पास चौबीस घंटे हैं, आप चौबीस घंटे में कितने घंटे पढ़ सकते हैं बस आप सोचिए। तो पंद्रह दिन आपके लिए बहुत है। मैथ्स में कैसे अच्छा कर सकते हैं सर? देखिए अगर मैथ्स में अगर आपका तीन चार सवाल हो रहा है तो आपको आठ से दस सवाल सही करना है इस पंद्रह दिन में। अगर आपको आठ से दस सवाल सही हो रहे हैं तो इस पंद्रह दिन में आप आठ से दस से कैसे पंद्रह क्वेश्चन सही कर ले, ये आपको काम करना बस। बाकी जिनका सोलह सत्रह पंद्रह सही हो रहा भाई तो आपके लिए वेल एंड गुड है, थोड़ा सा मेहनत करिएगा पंद्रह दिन में अठारह उन्नीस। और मैथ में हम लोग बीस में बीस कर सकते हैं, कंप्यूटर में बीस में कर सकते हैं, बीस नहीं तो कम से कम अठारह उन्नीस कर सकते हैं, रीजनिंग में अठारह उन्नीस कर सकते हैं, लैंग्वेज पेपर में तो भाई अच्छा करेंगे आप लोग, साइंस में पंद्रह से सत्रह क्वेश्चन सही कर सकते हैं। अब आइए बात करते हैं ये झारखंड जीके चालीस क्वेश्चन और जीके में तीस क्वेश्चन, भैया कोई श्योरिटी नहीं है। चलिए झारखंड जीके में तो थोड़ी बहुत श्योरिटी भी है कि आप यहाँ पे कम से कम तीस क्वेश्चन अट्ठाईस क्वेश्चन कर लेंगे। इससे ज़्यादा आप मैक्सिमम स्टूडेंट्स की मैं बात कर रहा हूँ भाई, जो टॉपर्स होंगे या केवल झारखंड जीके पूरे साल उन्होंने पढ़ा तो उनका होगा, ठीक है। जैसे कि कुछ टीचर jssc CGL के एग्जामिनेशन देंगे तो वो झारखंड जीके में अच्छा करेंगे अगर वो झारखंड जीके पढ़ा रहे हैं। अब आइए तो मैथ्स में कैसे ये काम हम कर सकते हैं, तो आपको मैंने बताया है मैथ्स के रोड मैप वीडियो में, वो वीडियो मेरे टेलीग्राम पे है, तो भाई आप इस Telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा, अदरवाइज इस नंबर पे मैसेज करिएगा, मैं आपको लिंक सेंड कर दूंगा। और अगर ये बातें जैसे मैंने कहा सेल्फ कंटेंट के बाद या टीचर की नोट्स, अगर आपको ये पूरा नोट्स भी मेरे से चाहिए तो भी आप मेरे से ले सकते हैं, लेकिन वो पेड होगा, जिसमें आपको साइंस मिलेगा, कंप्लीट जीके मिलेगा और कंप्यूटर मिलेगा। और मैं तो कह रहा हूं कि 10 दिन मुझे आप कंप्यूटर में दीजिएगा, आप 18 से 20 मार्क्स लेकर के आइएगा। लेकिन इसके लिए वीडियो आपको देखना है 30 वीडियो, और वीडियो की लेंथ 25 से 30 मिनट मैक्सिमम टू मैक्सिमम। तो एक दिन में 2 वीडियो देखिएगा तो आराम से 15 दिन अभी समय है, 30 वीडियो खत्म कर सकते हैं। नोट्स आपका अपलोडेड है, प्रिंट आउट निकालेंगे, काम खत्म। समझ में आया? अब जीके में 35 प्लस टॉपिक्स मैंने दिए, जैसे आपको बजट का दिखाया, स्टैटिक जीके का, वैसे साइंस में पूरा फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी, वो नोट्स के बाहर आपको कुछ नहीं पढ़ना है। चलिए खैर ये बात है, अगर आपको लगता है, अगर आपके पास कंटेंट है तो उसको ही फॉलो करिए, लेकिन अगर आप चाहते हैं, आप मेरे स्टूडेंट्स के फीडबैक देख करके भी चीज़ों को पता कर सकते हैं क्या कंटेंट दिया गया। बाकी Telegram group को ज्वाइन कर लीजिएगा, बहुत सारी वीडियो है। इसके बाद मैं एक और इंफॉर्मेशन दे दूं, आगे बढ़ूं तो 20 मॉडल पेपर मैथ्स का मैंने, यानी कि 500 क्वेश्चन मैथ्स के इसी के बाहर आपका एग्जाम में नहीं रहेगा। इसका बाहर मतलब क्या, डाटा 20 का 20 या 30 का 30 नहीं पूछेगा, कंसेप्ट वही रहेगा, लक्ष्मण सर ने कराया है। ये 500 क्वेश्चन एटलीस्ट कर लीजिए, मैथ्स में बहुत अच्छा करके आएंगे। इसके अलावा रोड मैप का जो वीडियो है उसमें जो मैंने चैप्टर बताया है जिसमें जेएसएससी अभी क्वेश्चन बनाया है, वो चैप्टर अभी आपको 15 दिन में कंप्लीट करके जाना है मैथ्स के लिए, और रीजनिंग के लिए भी रोड मैप है, वो काम आपको कर लेना वो वीडियो देख करके। ये हो गया भाई। अब आइए social media, WhatsApp, Facebook, Instagram, Telegram, जो भी चीजें चला रहे हैं भाई एकदम छोड़ दीजिए, सोशल मीडिया से दूरी बना लीजिए। आइए मैक्सिमम स्टडी आवर होनी चाहिए, इसमें क्या होनी चाहिए मैक्सिमम स्टडी आवर में, कोई एप्लीकेशन में एक्टिवेट है वो नहीं, कोई यूट्यूब पे है लाइव क्लास में नहीं, सेल्फ स्टडी में आपको सबसे ज़्यादा समय देना है। और सबसे इंपॉर्टेंट भाई, अकबकाइएगा नहीं, ठीक है ना, अकबकाना नहीं है, सिस्टमेटिक वे में पढ़ना है। सिस्टमेटिक वे में पढ़ने का मतलब भाई अपना अभी एक घंटे का समय निकालिए कि जीके में हमें क्या पढ़ना है। देखिए समझिए कैसे सिस्टमेटिक वे में काम होगा। जैसे देखिए हमें कंप्यूटर में क्या पढ़ना है पहले दिमाग में बैठा लेना। तो देखिए कंपोनेंट्स ऑफ कंप्यूटर पढ़ना है, मेमोरी यूनिट्स पढ़ना है, हिस्ट्री एंड जनरेशन पढ़ना है, classification of computer, internet, networking, उसके बाद सिक्योरिटी पढ़नी है, उसके बाद फिर हम लोग सिक्योरिटी के बाद हार्डवेयर पढ़ेंगे, सॉफ्टवेयर, एम एस वर्ड और कंप्यूटर मेमोरी। बस ये हमें पढ़ना है, ये लिस्ट। अभी ये इतना 11 चैप्टर कैसे पढ़ेंगे सर? भाई देखिए दो वीडियो देखना है, नोट्स अपलोडेड, लिखना कहीं कुछ भी नहीं है, वीडियो लेकिन कंप्यूटर में मस्ट है। उसी प्रकार अब आइए अब देखिए जैसे जीके में बुक्स एंड ऑथर कंप्लीट कर लेनी है हमें, भाषा लिपि जहां से जेएसएससी एकदम पूछेगा पूछेगा, ये सब एकदम सिस्टमेटिक वे में जैसे मैंने नोट दिखाया ऐसे करेंगे। इसके बाद देखिए फिजिक्स में सबसे इंपॉर्टेंट देखिए भाई यहाँ मैंने एकदम इंपॉर्टेंट वाइज रखा, वेव से क्वेश्चन पूछता है, साउंड से क्वेश्चन पूछेगा, वर्क एनर्जी पावर से क्वेश्चन रहेगा, मोशन या लॉज ऑफ मोशन या सर्कुलर, इन तीनों में से एक क्वेश्चन आपके रहेंगे। इलेक्ट्रिसिटी से एक क्वेश्चन रहेगा, मैटर से एक क्वेश्चन रहेगा। फिजिक्स में तीन चार पांच क्वेश्चन यहीं से रहेंगे। केमिस्ट्री में बात किया जाए एसिड बेस सॉल्ट से रहेगा, कोई भी एसिड कोई भी कुछ मतलब एसिड बेस सॉल्ट से एक रहेगा। ये periodic table, metals and non metal, metal और ये एटॉमिक, ये पांच चैप्टर जान है। और इसके बाद ये सब तो भाई एक एक दिन का क्लास है भाई मेरा बस। इसके बाद बायोलॉजी में सेल, न्यूट्रन, ये सब हम लोगों ने भाई पूरा अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। अब हम लोगों को केवल बॉटनी कंप्लीट करना है पंद्रह दिन में। तो ये देखिए सिस्टमेटिक वे ये होता है कि एक जगह पहले आपके पास कंटेंट है, ये ये कंप्लीट कर रहा है, ऐसे टिक करते चले जाएंगे। एक दिन में हमें दो वीडियो खत्म करना है, दो नोट्स खत्म करना है, ऐसे। समझ में आया ना भाई, ये तरीका होना चाहिए। अब आप जैसे नोट्स में देखिए, देखिए कैसे notes uploaded, medieval history, Indian National Congress space, तो ये सारी चीजें आपके पास अवेलेबल होनी चाहिए। पंद्रह दिन में आप कहीं से भी पढ़े होंगे वो आपके पास होंगे, उसको आपको करना है। तो आपको अकबकाना नहीं है, अगर अकबका गए तो आपके हाथ से चीजें निकल जाएगी भाई, कुछ नहीं कर पाइएगा, यकीन मानिए अकबका जाइएगा, कुछ नहीं कर पाइएगा, पूरा दिन खत्म टेंशन से। सिस्टमेटिक वे में पढ़ना है। तो ये दस बातें जो आपको फॉलो करनी है तो करनी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज, टेस्ट सीरीज प्रैक्टिस सेट से थोड़ा टेंशन रिलीज होकर के काम करना है। ज्यादा अकबका करके कि मेरा मार्क्स कम आ रहा है तो फिर मतलब नहीं हो पाएगा सिलेक्शन। भाई पंद्रह दिन आपके पास है, पंद्रह दिन में हम उस लेवल पे मेहनत करेंगे कि हम सोलहवां दिन ये ना बोले कि काश हम पंद्रह दिन पढ़ लिए होते और ज़्यादा, तो शायद मेरा दो तीन चार पाँच क्वेश्चन से सिलेक्शन हो जाता। भाई ये काश वाला वर्ड सोलहवां दिन आपको नहीं निकालना, इसलिए पंद्रह दिन केवल स्टडी। टेस्ट सीरीज का मतलब क्या है भाई, जब आपकी तैयारी अच्छी है और अपनी तैयारी आपको जांचने का अब समय नहीं है, रिवीजन करने का समय है। टू बी क्लियर मैं आपको फैक्चुअल बातें बतला दिया भाई। ये दस बातें हैं जो आपके JSSC CGL एग्जामिनेशन में आगामी पंद्रह दिन के लिए काफी महत्वपूर्ण साबित होगा। अगर आपको कोई भी चीज अगर कंटेंट के हेल्प चाहिए, साइंस जी के, अच्छा एक चीज मैंने बताया टेलीग्राम में अवेलेबल है, इसके अलावा भी मैं आपको अब जो है जैसे कि इस साइंस, अच्छा मैं फी भी बता दे रहा हूँ, ये पूरा कंटेंट का फी फाइव हंड्रेड भाई, इसमें मैं झारखंड का हिस्ट्री और आर्ट एंड कल्चर का भी नोट्स प्रोवाइड कर दे रहा हूँ, ठीक है। तो अगर आपको लगेगा ले सकते हैं, अगर टू दी पॉइंट मतलब, बाकी भाई आप कंटेंट यूट्यूब पर भी देख लीजिएगा, बहुत सारी वीडियो। आज आपके लिए झारखंड का कंप्लीट बजट का सेशन भी आने वाला है, बहुत मजा आएगा, वहां से सवाल डेफिनेटली दो सवाल तो रहेंगे। चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब।